नमस्कार, Apka Akhbar के YouTube चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूं प्रदीप सिंह। भारतीय संस्कृति, सनातन संस्कृति, भारत की सभ्यता, भारत की अस्मिता, भारत की पहचान और भारत की एकता और अखंडता से जुड़े तीन महत्वपूर्ण मुद्दे, तीन मुद्दे ऐसे हैं जिनको लेकर लोगों के मन में बड़ी हलचल, उत्सुकता, आशंका और तरह-तरह की भावनाएं थीं कि ये होगा कि नहीं होगा, होगा तो क्या होगा, सरकार क्या सोच रही है, सरकार ये करेगी कि नहीं, सरकार की मंशा क्या है, सरकार दरअसल करना चाहती है या केवल बातें कर रही है। इन सब को लेकर मोदी सरकार का जो रोड मैप है वो बड़ा स्पष्ट हो गया है। सरकार बहुत प्रोएक्टिव मोड में है इन तीनों मुद्दों को लेकर। और इन तीनों मुद्दों को लेकर केवल बात ये नहीं है कि रोड मैप क्लियर हो गया, बल्कि सरकार की दृढ़ इच्छा शक्ति दिखाई दे रही है। और ये दृढ़ इच्छा शक्ति प्रकट हुई है केंद्रीय गृह मंत्री amitshah के एक इंटरव्यू से, जो उन्होंने एक चैनल को देते हुए जो बातें कही, जो तीन मुद्दे जिनका मैं जिक्र कर रहा हूँ उनका ब्यौरेवार एक एक करके उन पर चर्चा करता हूँ। पहला मुद्दा है प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट, जो 1991 में पास किया गया। पीवी नरसिम्हा राव की सरकार ने पास किया जब देश में अयोध्या का आंदोलन चल रहा था, राम मंदिर का आंदोलन चल रहा था। तब अयोध्या के अलावा बाकी किसी धर्मस्थल के मुद्दे को न उठाया जा सके, इसके लिए यहीं तक होता तब भी गनीमत थी। ये कह दिया गया कि 1947 के बाद अगर कोई ऐसा मुकदमा दायर भी हुआ और किसी अदालत में चल भी रहा, उसकी सुनवाई हो रही है, तो सुनवाई तत्काल बंद कर दी जाएगी इस कानून के बनने के बाद। अब ये देखिए, सुनने में जो केस बनाकर पेश किया गया उससे लग रहा था कि ये सांप्रदायिक सौहार्द को बनाए रखने के लिए, देश में विवाद नए ना खड़े हों इसको रोकने के लिए है, लेकिन दरअसल ये सनातन संस्कृति पर सबसे बड़ा कुठाराघात था 1947 के बाद। दुनिया में कोई ऐसा देश नहीं है जो अपने गुलामी के जो चिन्ह हैं उनको न मिटाना चाहे, जो अपनी संस्कृति की पुनर्स्थापना न करना चाहे, उस पर कानूनी रूप से, संवैधानिक रूप से रोक लगा देना, इससे बड़ा अत्याचार सनातन धर्म पर और कोई हो नहीं सकता था, जो पीवी नरसिम्हा राव की कांग्रेस सरकार ने किया। और ये इस कानून के जरिए जो फंडामेंटल राइट है, संविधान से मिला मौलिक अधिकार अप, अपने धर्म और पूजा पाठ का जो है, उस पर प्रतिबंध लगा दिया।
कि हमारे जो मंदिर हैं, जो प्राचीन मंदिर हैं, जिनको गिरा दिया गया, तोड़ दिया गया या जिन पर कब्जा हो गया या या ये जिनको नष्ट करने की कोशिश हुई, आधा नष्ट करके छोड़ दिया गया, उन सब पर हमारा कोई दावा नहीं होगा। उन सब का जीर्णोद्धार, पुनरुद्धार नहीं कर सकते हम। ये इस देश में 31 साल से चल रहा था और किसी अदालत ने, किसी पार्टी ने, किसी सरकार ने इस पर पुनर्विचार करने की, इसके बारे में चर्चा करने की ज़रूरत नहीं समझी। लोगों के मन में आक्रोश था, उसको समझने की कोशिश नहीं की। आज जो भारतीय जनता पार्टी का उफान उत्थान आप देख रहे हैं, उसमें लोगों का इन मुद्दों पर जो आक्रोश है उसका भी नतीजा है। ये बात कांग्रेस पार्टी और दूसरे विपक्षी दल समझ नहीं पा रहे, अब भी नहीं समझ रहे, अब भी वो इसके खिलाफ है, अब भी वो इसका विरोध कर रहे हैं। 12 दिसंबर, तारीख याद रखिएगा, 12 दिसंबर को केंद्र सरकार को सुप्रीम कोर्ट को बताना है कि प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट पर केंद्र सरकार का क्या रुख है, क्या रवैया है। अब केंद्र सरकार क्या बताएगी ये तो पहले से पता नहीं चल सकता। सरकार बताएगी भी नहीं, मामला सबजुडिस है, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट हो जाएगा, इसलिए इस, इस बात को बाहर भी नहीं आने दिया जाएगा। लेकिन जो केंद्रीय गृह मंत्री ने एक वाक्य बोला वो अपने आप में स्पष्ट है कि सरकार का रवैया क्या होने वाला है। उन्होंने कहा कि देश का कोई कानून जुडिशियल स्क्रूटनी से नहीं बच सकता, हर कानून को न्यायिक प्रक्रिया की पड़ताल से गुजरना पड़ेगा। तो इससे आप समझ लीजिए कि सरकार इस कानून पर पुनर्विचार के लिए तैयार है, इस कानून को रद्द कराने के लिए तैयार है। अगर अदालत से ये कानून रद्द नहीं किया जाता है, मान लीजिए, मैं कोई पहले से भविष्यवाणी नहीं करना चाहता कि सुप्रीम कोर्ट क्या करेगा, उसका क्या फैसला होगा, लेकिन इस संभावना से, इस आशंका से बल्कि इनकार नहीं कर सकते कि हो सकता है सुप्रीम कोर्ट इस कानून को रद्द न करे। तब सरकार के सामने जो जनभावना है उसका सम्मान करते हुए इस कानून को संसद से प्रस्ताव लाकर रद्द करने के अलावा कोई विकल्प नहीं होगा। तो आप ये मानकर चलिए कि आने वाले दिनों में सुप्रीम कोर्ट से हो जाता है तो बहुत अच्छा है, जैसे राम जन्मभूमि का, राम मंदिर का मामला सुप्रीम कोर्ट से हल हो गया तो उससे अच्छी कोई बात नहीं हो सकती। लेकिन अगर नहीं होता है, और मैं उस समय भी कहता था कि अगर सुप्रीम कोर्ट से नहीं होगा तो ये सरकार संसद से कानून लाकर राम मंदिर के निर्माण का रास्ता प्रशस्त करेगी। और मेरा मानना है कि इस मुद्दे पर भी सरकार अगर, अगर जिसकी संभावना मुझे बहुत कम है, क्योंकि जिस तरह से ये कानून बना है, जिस तरह से इसमें फंडामेंटल राइट्स का उल्लंघन हुआ है, जिस तरह से ये जो कानून की जो मौलिक जो अवधारणा है उसके विरुद्ध जाकर बनाया गया है, उसको देखते हुए ज़्यादा संभावना इस बात की है कि सुप्रीम कोर्ट इस कानून को रद्द कर देगा। एक और उम्मीद की किरण जो ज्ञानवापी मामले पर जस्टिस चंद्रचूड़ का निर्देश था, जो अब भारत के मुख्य न्यायाधीश हैं। ज्ञानवापी मामले में उन्होंने जब मुद्दा उठाया गया कि भाई 1991 का जो प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट है उसके तहत इस मुद्दे को नहीं उठाया जा सकता, तो उन्होंने कहा लेकिन वो एक्ट इस बात से नहीं रोकता कि किसी धार्मिक स्थल की वास्तविकता क्या है, उसको उसकी जांच करने से नहीं रोकता। यानी कोई धार्मिक स्थल किसी और ने कब्जा कर लिया, किसी और के कब्जे में है, उसको तोड़ दिया गया है, तो उसके उसकी जो वास्तविकता है उसकी जांच पड़ताल से नहीं रोका जा सकता। अब जांच पड़ताल के बाद अगर पता चलेगा कि वो जो है सनातन धर्म का है, हिंदू धर्म का है, तो उसको उनको सौंपने से कैसे रोका जा सकेगा। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि इस मामले में बहुत स्पष्ट रूप से आगे का रोड मैप दिखाई दे रहा है कि ये कानून, ये काला कानून बहुत जल्दी खत्म होने वाला है। वो अदालत से होगा कि संसद से होगा ये मुझे नहीं मालूम, लेकिन इतना मुझे दिखाई दे रहा है कि ये कानून खत्म होने वाला है। दूसरा, कॉमन सिविल कोड, समान नागरिक संहिता, इसको लेकर भारतीय जनता पार्टी जनसंघ के समय से जनसंघ और भारतीय जनता पार्टी दोनों के मैनिफेस्टो में हमेशा ये मुद्दा रहा और, और ये, ये भारतीय जनता पार्टी का संकल्प भी है कि कॉमन सिविल कोड आएगा। इसके बारे में जो बात कही गृह मंत्री amitshah ने, वो गौर करने लायक है, उस पर ध्यान देने लायक है। उन्होंने कहा किसी सेकुलर कंट्री में, किसी धर्मनिरपेक्ष देश में धर्म के आधार पर, मजहब के आधार पर कानून कैसे बनाए जा सकते हैं। सभी नागरिकों को संविधान के मुताबिक समान नागरिक अधिकार मिलने चाहिए। इसका मतलब यूसीसी बनेगी। कैसे बनेगी इसके बारे में भी उन्होंने एक तरह का संकेत दे दिया। आमतौर पर जो मुद्दे संविधान में कंकरेंट लिस्ट में होते हैं, यानी समवर्ती सूची में, मतलब जिन पर केंद्र और राज्य दोनों कानून बना सकते हैं, उसमें होता यह है कि केंद्र सरकार संसद से प्रस्ताव पास करके कानून बनाती है, फिर दो तिहाई राज्य उसके समर्थन में अपनी विधानसभाओं से वो प्रस्ताव पारित कराते हैं, तब वो मुद्दा कानूनी स्वरूप लेता है। इस मामले में ऐसा लगता है कि सरकार उल्टा करना चाहती है। तीन राज्य, देश के तीन राज्य, उत्तराखंड ने शुरुआत की इसकी, उत्तराखंड, उसके बाद हिमाचल प्रदेश, फिर गुजरात, तीन राज्यों ने घोषणा की है यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू करने के लिए, उसके लिए कमेटी बना दी है और कमेटी ने अपना काम करना शुरू कर दिया है। amitshah ने कहा कि हम चाहते हैं कि ये इतना बड़ा मुद्दा है, इस पर एक आम सहमति बने, लोगों में चर्चा हो। तो ये जो तीन राज्यों ने किया है ये उस चर्चा का रास्ता खोलते हैं और उन्होंने उम्मीद जाहिर की कि आने वाले समय में दो तिहाई राज्य इस तरह का कानून अपनी विधानसभा से पास करा देंगे। फिर संसद विचार करेगी कि उसको क्या निर्णय लेना है। यानी वो किसी सार्वजनिक मंच से इसकी घोषणा नहीं कर सकते थे कि हम।
यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू करने जा रहे हैं, संसद का सत्र शुरू होने वाला है। अब अब इस मामले में मुझे मुझे जो लग रहा था पहले कि शायद 2024 से पहले ये कानून बन जाएगा, उसकी संभावना अभी ख़त्म नहीं हुई है। क्योंकि उन्होंने दो बातें कही। उन्होंने कहा कि जो है दो तिहाई अगर राज्य इस कानून को पास कर देते हैं तो फिर संसद विचार करेगी। दूसरी बात कही कि 2024 में भी हम ही आ रहे हैं, इसलिए आप निश्चिंत रहिए, ये लागू होगा। तीसरा मुद्दा ऐसा है जिस पर भाजपा समर्थक और भाजपा के जो समर्थक नहीं हैं लेकिन इस मुद्दे के समर्थक थे, उनमें बड़ा आक्रोश, उनमें बड़ी नाराज़गी, उनमें सरकार के इरादे को लेकर, सरकार की मंशा को लेकर, उस, उसकी जो नीयत है उसको लेकर सवाल उठने लगे थे। वो है सी ए ए यानी सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट। ये 2019 में पास हुआ। उसके बाद जो है कोरोना आ गया, उसको लेकर बहुत विरोध हुआ था, देश में कई जगहों पर विरोध हुआ और आपको शाहीन बाग तो याद ही होगा किस तरह से पूरे लेफ्ट लिबरल इकोसिस्टम ने उस कानून को भारतीय मुसलमानों के विरुद्ध बताने की कोशिश की और वो काफ़ी हद तक इसमें सफल भी हो गए, क्योंकि भारतीय मुसलमान इस थ्योरी को अपने आप स्वीकार करने को तैयार थे और इतना बड़ा समूह, एक समूह जो है लगातार प्रचार कर रहा था और सड़क पर उतर आया था, तो उससे भी लग रहा था। तो लग रहा था कि सरकार डर गई, सरकार को चिंता हो गई है कि इसका जो है प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है, इसका वोट पर नुकसान हो सकता है या वोट के लिए फ़ायदा जितना हम समझते हैं नहीं होगा। बहुत से कारण बताए जा रहे थे कि इन कारणों से सरकार पीछे हट गई है, डर गई है। अब सीए को ठंडे बस्ते में डाल दिया गया है क्योंकि लगातार सरकार एक्सटेंशन लेती जा रही थी, क्योंकि इस जब तक रूल्स नहीं बनते, कानून तो पास हो गया संसद से, लेकिन जब तक उसके नियम नहीं बनते तब तक उसे लागू नहीं किया जा सकता। तो उससे लागू तभी किया जा सकता है जब कानून बने। तो गृह मंत्री ने कहा कि ये कानून पास होने के कुछ समय बाद ही रूल्स बनते, उससे पहले ही कोरोना आ गया, लॉकडाउन हुआ, इस वजह से ये टलता गया। लेकिन अगला वाक्य उन्होंने जो कहा उसको समझिए सरकार की इच्छा शक्ति का प्रमाण। उन्होंने कहा कि ये सीए लागू नहीं होगा, ये सपना भी देखना छोड़ दें लोग, बहुत जल्दी ही रूल्स फ्रेम किए जाएंगे और सीएए लागू किया जाएगा। तो ये तीन ऐसे मुद्दे हैं। ये एक एक लल पीरियड था इस बीच में, जिन तीनों मुद्दों को लेकर लग रहा था कि सरकार बड़ी शिथिल है, सरकार शायद इस मामले में कुछ करना नहीं चाहती, सरकार जो है उसने समय पर छोड़ दिया है कि जो रुख ले समय उसके हिसाब से चलेंगे। लेकिन अब स्पष्ट हो रहा है कि सरकार का रवैया, सरकार का रुख बड़ा स्पष्ट है। मोदी सरकार इन तीनों मुद्दों पर एक निर्णायक भूमिका निभाने की इच्छा शक्ति रखती है और उस इच्छा शक्ति के मुताबिक इन तीनों मुद्दों पर जन भावना के अनुरूप फैसले और कानून बनेंगे, ऐसा स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहा है। तो इन तीन मुद्दों पर सरकार के इस रुख के बाद और इसके इनके लागू होने के बाद और इनके लागू होने के बाद निश्चित रूप से जनमानस पर इसका व्यापक असर पड़ेगा। सरकार को लेकर, इन मुद्दों को लेकर सरकार के प्रति लोगों के मन में जो भाव आ रहे थे, जो ए, ए, एक तरह की नाराज़गी का भाव आ रहा था, वो दूर होगा। तो इसलिए मैं बार-बार कहता हूँ, इस सरकार का अपना रोड मैप है, इस सरकार का अपना टाइम टेबल है, वो उसके अनुसार काम करती है। वो इस दबाव में कभी काम नहीं करती कि लोग नाराज़ हो जाएंगे या हमको इससे वोट का नुकसान हो जाएगा। नुकसान फ़ायदे से ऊपर उठकर निश्चित रूप से सरकार ये देखती है कि इसमें देश का हित है, समाज का हित है, सनातन संस्कृति का हित है, भारत की सभ्यता, एकता, अखंडता का हित है या नहीं, उसके आधार पर फैसले होते हैं। चुनाव में फ़ायदा अपने आप मिल जाता है, उसका उसके उसके लिए प्रयास नहीं करना पड़ता। जब लोगों को लगता है सरकार काम करती हुई दिखती है, उनकी इच्छा की पूर्ति करती हुई दिखती है, तो लोगों का मन भी बदलता है, लोगों की भावना भी बदलती है। इसलिए और जो मुद्दे हैं उन पर भी धैर्य रखिए। मुझे लगता है कि जो है उन मुद्दों पर भी जल्दी ही सरकार कोई ना कोई निर्णय लेगी। जो सूचना मुझे मिलेगी, जानकारी मिलेगी, तो उनके बारे में आपको अवगत कराऊंगा। लेकिन आज के अंक में इतना ही। अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।